नमस्कार ट्रांस्पोर्ट टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ असलम कुरैशी आप देख रहे हैं ब्रेकिंग नियूज खलासी ने दिखाई बरबरता लूटा गारी का माल किया साथी ड्राइवर का गतल कहते हैं खलासी और चालक का रिष्टा आपस में ऐसा होना चाहिए जिसमें भरोसा हो आपस में सुरक्षा का भाव हो लेकिन पस्चिम बंगाल में एक ऐसी घटना सामने आई है जहां पर इस रिष्टे को दागदार करते हुए खलासी ने अपने ही साथी चालक का कतल कर दिया और दिल को दहला देने वाले तरीके से उसने गारी चालक का कतल किया पुरूलिया पस्चिम मंगाल के रहने वाले सद्दाम मुल्ला ने इस वारदात को अंजाम दिया। दरसल चेननई से कोलकाता के लिए गाड़ी में 51 जेरुक्स मशीन लोड करके ये दोनों आ रहे थे। लगभग 75 लाग की कीमत का ये माल था। सफर के दौरान धूला गड़ में दोनों रुके, वहाँ पर खाना खाया, जिसमें खलासी ने गाड़ी चालक के खाने में नशा मिला दिया। ताकि चालक सो जाए और वो अपने मनसूबों को पूरा कर सके। डायमंड हारबर जिले के एस पी अभिजीत बंदोपाध्याय ने बताया कि किसी तौलिये या रसी के निशान चालक के गले पर मिले, जिससे ये पता लगा कि गला घोट कर हत्या की गई है। उन्होंने बताया कि देभीपुर नैशनल हाईवे 117 डायमंड हारबर में एक कंस्ट्रक्टिड बिल्डिंग के पास गाड़ी चालक की सड़ी गली बोडी शुक्रवार यानी 28 जनवरी को मिली। पुलिस ने बताया कि निर्मम हत्या करने के बाद सद्दाम मुल्ला ने 23-24 जनवरी की रात को गाड़ी चालक की बोडी एक नहर के साथ लगते हाईवे के पास फेक दी थी। मामले की गहनता से जाच करने पर और पूछ ताच करने पर पता चला कि खलास ने माल लूटने की योजना बनाई और गाड़ी चालक की भी हत्या कर दी। गाड़ी चालक की बोडी मिलने के बाद 29 जनवरी को पुलिस ने दविश दी। छानबीन के दौरान लगबग 31 जेरोक्स मशीन अपने कबजे में लेकर सब्दाम मुल्ला को गिरफतार कर लिया ग देखते रहें ट्रांसपोर्ट टीवी पर अपनी गाड़ियों के नंबर वाटसएब करें। आप भरोसा कर सकते हैं उपर।